बिग बॉस 17 फेम और यूट्यूबर अनुराग डोबाल इस समझ चचा में आ गए हैं। यूके राइड का एक वीडियो बीते दिन वाइरल हुआ है जिसमें कुछ लोग अनुराग पर हमला करते नजर आ रहे हैं। वीडियो में अनुराग कार के अंदर बैठे नजर आये थे वहीं बाहर कड़े कुछ लोग उनकी कार को घेरने की कोशिश कर रहे थे। इस वीडियो को वाइरल होने के बाद कहा जा रहा था कि मुनवर फारुकी के फैंस ने अनुराग पर हमला करने की कोशिश की है। अनुराग डोबाल और मुनवर फारुकी के बीच कभी नहीं बनी। दोनों बिग बॉस के घर में हमेशा एक दूसरे के खिलाफ नजर आये। वहीं शो में बहार आने के बाद भी दोनों के वी शोशल मीडिया पर जुबानी जंग का सिलसला जारी रहा। वहीं इस वीडिय होने के बाद मुनवर फारुकी के फैंस पर अनुराग पर हमला करने का आरोप लगा लेकिन अब अनुराग ने इस वीडियो का सच बताया है। अनुराग ने इस बात से इंकार किया है कि उन पर हमला करने के कोशिश करने वाले मुनवर फारुकी के फैंस थे। न्यूज 18 शोशा से बात करते हूँ अनुराग ने खुलासा किया कि उनका वो वाइरल वीडियो उनके लेटेस ब्लॉक के दोरान का है। UK राइड ने कहा कि मैं यमुना नगर एक इवेंट के लिए जा रहा था। वो वीडियो उसी दोरान का है। वीडियो में मुझे मेरे ही फैंस ने घेल लिया था। अनुराग ने बताया कि उनका जो मीठब था वो शोशल मुद्दे और रोड सेफटी को ले कर था। वहाँ सभी राइडर्स के लिए गिवब भी भी था। इस वीच वहाँ फैंस आ गए थे और इवेंट में एक किलूमीटर पूरे हाइवे को ब्लॉक कर दिया था। मीडिया रिपोर्ट्स के मताबिक अनुराग एक कॉफी शॉप में बैटे थे जहां दुकान के मालिक ने अनुराग को जोकर कह दिया था। कुछ का मजाग उनने के बाद अनुराग ने मुनवर को लेकर कुछ गलत बाते कहीं थी। जिसके बाद कॉफी शॉप के मालिक जो मुनवर के फैन थे उन्हें गुस्ता आ गया था। और ऐसे में उन्होंने अनुराग की पिटाई कर दी। लेकिन अब अनुराग ने इस पर अपनी सफाई देते हुए इसे खारिच कर दिया है। दी गई जानकारी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें और हमारे चैनल खबीत उक्रा को सब्सक्राइब करें। धन्यभागत।